तो आज की वीडियो के अंदर आप देख सकते हो कि भाई मेरे पास एक 25 वाट का soldering iron है और ये soldering iron किसी कस्टमर का soldering iron नहीं है, ये मेरा खुद का पर्सनल soldering iron है जिसको मैं खुद यूज किया करता था रिपेयरिंग के टाइम पे। अब इसके अंदर क्या हुआ कि कल मैं इसको यूज ही कर रहा था, अचानक से इसने हीट करना बंद कर दिया। अब ये बिल्कुल भी हीट नहीं हो रहा है। तो इस टाइप की प्रॉब्लम अगर आपके भी किसी आयरन के अंदर आ गई है कि आपका आयरन गर्म नहीं हो रहा है, तो इस प्रॉब्लम को किस तरीके से चेक किया जाता है, किस तरीके से रिपेयर किया जाता है, आज की वीडियो के अंदर मैं आपको फुल डिटेल से स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा। तो वीडियो को आप शुरू से एंड तक देखें। और वीडियो को आगे स्टार्ट करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आए तभी आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करें, अदरवाइज वीडियो को डिसलाइक करें। तो, तो चलिए फ्रेंड, ज़्यादा समय न गवाते हुए वीडियो कंटिन्यू स्टार्ट करते हैं। तो देखिए फ्रेंड, जब भी आपके पास इस टाइप का कोई भी soldering iron हो, अगर वो बिल्कुल भी हीट नहीं हो रहा, तो सबसे पहले आपको क्या करना है, अपने soldering iron को खोलना है। अब देखिए मार्केट के अंदर दो तरह के soldering iron आपको देखने को मिलेंगे। कुछ soldering iron ऐसे होते हैं जिनके यहाँ पे तीन पेच लगे होते हैं और कुछ soldering iron ऐसे होते हैं जिसमें कोई भी पेच नहीं लगा होता। तो इस आयरन के अंदर कोई भी पेच नहीं लगा, तो हम इसको सिंपली ओपनर की मदद से इस तरीके से खोलेंगे। देखिए इस तरीके से आपको बिल्कुल प्यार से खोलना है। तो यहाँ पे देखिए इस तरीके से ये हमारा जो soldering iron खुल गया है। अब यहाँ पे देखिए आपको क्या देखना है, सबसे पहले सबसे पहले आपको ये देखना है कि ये जो हमारी मेन लीड आई हुई है, वायर आई हुई है, इसकी जो दो वायर हैं वो अपनी जगह पे लगी हुई है कि नहीं लगी हुई। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि ये दोनों वायर हमारी उसी जगह पे बिल्कुल बढ़िया तरीके से लगी है। तो यहाँ पे तो कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि कई बार क्या होता है कि इनमें से कोई एक वायर हमारी यहाँ से कट के अलग हो जाती है, जिसकी वजह से ये एलिमेंट हमारा काम नहीं कर रहा। लेकिन यहाँ पे ऐसा कुछ भी नहीं है, सभी वायर अपनी जगह पे जुड़े हुई है। तो यहाँ पे जब आपको इस तरीके से सारी चीज़ें बिल्कुल ओके दिखाई दे, तो यहाँ पे देखिए सबसे पहले हमें क्या चेक करना है, ये जो हमारी मेन सप्लाई वाली वायर है ना, इसको हमें चेक करना है मल्टीमीटर से। कई बार क्या होता है कि ये जो वायर है अंदर ही अंदर कहीं से ख़राब हो जाती है या ब्रेक हो जाती है, जिसकी वजह से यहाँ तक सप्लाई नहीं आती, और सप्लाई यहाँ तक नहीं आएगी तो ये एलिमेंट हमारा काम नहीं करेगा। तो सबसे पहले हम ये चेक कर लेते हैं कि क्या ये जो हमारी वायर है ये ख़राब है या फिर सही है। अब इस चीज़ को कंफर्म करने के लिए हमें मल्टीमीटर की ज़रूरत पड़ेगी। तो यहाँ पे मैं अपना मल्टीमीटर ले लेता हूँ। तो ये देखिए फ्रेंड, ये है मेरा मल्टीमीटर, और मल्टीमीटर को हम कहाँ पे सेट करेंगे, इस बजर मोड पे। तो देखिए इस तरीके से हम बजर मोड पे मल्टीमीटर को सेट कर देंगे। ये मैंने सेट कर दिया और ये हमारी मल्टीमीटर की प्रोब है। तो यहाँ पे देखिए बीप आ रही है। अब हमें इस वायर को चेक करना है। तो देखिए हमें क्या करना है, ये जो दो वायर आपको दिखाई दे रही, इनमें से किसी एक वायर पे प्रोब को रखना है। और ये जो हमारा प्लग है इसके अंदर देखिए ये जो ऊपर वाली पिन होती है इसका कनेक्शन तो हमारा होता नहीं, तो इन दोनों पिन का कनेक्शन होता है। तो किसी एक पिन पे हम इस तरीके से टच करके देखेंगे तो यहाँ पे बीप नहीं आ रही। अब इसके बाद हम यहाँ पे टच करेंगे तो यहाँ पे बीप आ रही है। इसका मतलब ये है कि एक वायर का कनेक्शन इसके साथ में बिल्कुल ओके है। अब इसी तरीके से हम दूसरी वायर को चेक करेंगे तो इस प्रोब को यहाँ पे रखेंगे, उसके बाद यहाँ पे तो बीप आ रही थी, अभी हमने चेक करा। अब इसके बाद हम इस पे चेक करेंगे तो यहाँ पे भी बीप आ रही है। तो इसका मतलब ये है कि भाई ये जो हमारी वायर है यहाँ तक वायर हमारी बिल्कुल ओके है, क्योंकि अगर यहाँ पे बीप आपको ना मिलती तब हम समझ जाते कि अंदर से कहीं से वायर हमारी खराब है। तो यहाँ पे ये बिल्कुल ओके है, ये हमने चेक कर लिया। अब उसके बाद देखिए यहाँ पे हमें डाउट जा रहा है इस एलिमेंट पे, क्योंकि इसके बाद इसके अंदर कुछ नहीं है, बीच में हमारा एक डायोड लगा है। तो चलिए उस डायोड को भी हम चेक कर लेते हैं। यहाँ से पहले इसको हम कट कर लेते हैं वायर को। ये देखिए यहाँ से हमें वायर को हटा देना है। इसके बीच में हमारा एक डायोड लगा होता है, उस चीज़ को हम चेक कर लेते हैं। कई बार डायोड की वजह से भी प्रॉब्लम बन जाती है। तो डायोड के अंदर हमारे देखिए एक सिल्वर पट्टी होती है, एक साइड हमारा ब्लैक साइड होता है। तो डायोड की चेकिंग भी हमारी बजर मोड के अंदर ही होती है। तो डायोड के अंदर क्या होता है कि एक साइड तो हमें रीडिंग मिलेगी और दूसरी साइड हमें कुछ भी नहीं मिलेगा। अगर दोनों साइड रीडिंग या बीप मिल रही है तो समझ जाओ कि हमारा डायोड खराब हो चुका है। तो यहाँ पे चलिए इसको हम चेक कर लेते हैं। तो इस तरीके से देखिए डायोड को हम चेक करते हैं तो यहाँ पे देखिए ये इस साइड में प्रोब को रख रहा हूँ और इस साइड ये इस तरीके से मैंने रखा। तो यहाँ इस तरीके से टच करने पे आप देख सकते हो कि मल्टीमीटर के स्क्रीन पे हमें कोई भी वैल्यू नहीं मिल रही। अब हमें क्या करना है, इस प्रोब को चेंज करना है। तो ये जो ब्लैक वाली प्रोब है इसको हम यहाँ पे रखेंगे और जो रेड वाली प्रोब है इसको हम यहाँ पे रखते हैं। तो इस तरीके से देखिए प्रोब बदलने के बाद यहाँ पे मल्टीमीटर की स्क्रीन पे हमें कुछ वैल्यू मिल रही है पाँच सौ अट्ठाईस उनतीस के आसपास। तो इसका मतलब क्या है कि ये जो डायोड है ये बिल्कुल ओके है, इसके अंदर कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। अब उसके बाद बात जाती है हमारे इस एलिमेंट पे, क्योंकि भाई उसके बाद इसके अंदर कुछ बचा नहीं है, वायर हमारी बिल्कुल ओके है, उसके बाद एक डायोड लगा होता है ये भी बिल्कुल ओके है। तो उसके बाद यहाँ पे सिर्फ हमारे पास एलिमेंट बचा है। तो देखिए एलिमेंट को किस तरीके से चेक करते हैं मल्टीमीटर से, इसको भी हम बजर मोड पे ही चेक करते हैं। तो हमें क्या करना है, किसी एक प्रोब को इस तरीके से रखना है और दूसरे को इस तरीके से रखना है। तो इस तरीके से रखने पे आप देख सकते हो मल्टीमीटर की स्क्रीन पे कोई भी हमें वैल्यू नहीं मिल रही। अब हम प्रोब को चेंज करेंगे। तो इस तरीके से देखिए मैंने प्रोब को चेंज कर लिया और इस तरीके से देखिए मैं दोबारा से रख रहा हूँ तो यहाँ पे भी हमें कोई वैल्यू नहीं मिल रही। इसका मतलब क्या हुआ कि ये जो हमारा एलिमेंट है ये पूरे तरीके से खराब हो चुका है। अगर ये एलिमेंट ओके होता तो यहाँ पे कुछ ना कुछ आपको मल्टीमीटर की स्क्रीन पे वैल्यू जरूर मिलती, जो कि इसके अंदर बिल्कुल भी नहीं मिल रही है। तो ये एलिमेंट हमारा खराब हो गया है और इस टाइप के किसी भी एलिमेंट को रिपेयर नहीं किया जा सकता। तो इसके लिए आपको क्या करना है, जब भी आपका एलिमेंट खराब हो जाए तो आपको मार्केट से नया एलिमेंट लेना है। देखिए इस टाइप का नया एलिमेंट आपको मार्केट में मिल जाएगा। जितने वाट का भी आपका soldering iron हो उतने वाट का आपको एलिमेंट लेना है। जैसे कि मेरा जो soldering iron है ये हमारा 25 वाट का है, तो यहाँ पे मैं 25 वाट का ये एलिमेंट लेके आया हूँ। देख भी सकते हो कि यहाँ पे 25 वाट लिखा है, तो ये जो हमारा एलिमेंट है 25 वाट का है। तो इस एलिमेंट को हम इसके अंदर लगाएंगे। तो देखिए इसको किस तरीके से लगाना है, बिल्कुल आसान है इसको लगाना। तो यहाँ पे इस तरीके से देखिए इस पैकिंग को हम खोल लेते हैं और ये जो हमारा एलिमेंट है ये निकल के आ गया है हमारे पास। अब इस एलिमेंट को लगाना बिल्कुल आसान है। इसके अंदर भी देखिए हमारी दो वायर है। ये वाला जो पॉइंट है ये ऐसे टेम्परेली बना हुआ है, आप इसे छोड़ भी सकते हो, इस तरीके से कट भी कर सकते हो। ये मैंने कट कर दिया। अब यहाँ पे ये जो दो वायर है इसी के अंदर आपको वायर को जोड़ना है। जैसे वायर इसके अंदर जुड़ी हुई थी हमारी, वैसे ही हमें इसके अंदर वायर को जोड़ना है। तो मैं क्या करता हूँ, फटाफट इसके अंदर वायर को जोड़ लेता हूँ, उसके बाद आपको दिखाता हूँ। ये देखिए फ्रेंड, यहाँ पे मैंने नए एलिमेंट के अंदर वायर को जोड़ दिया है, लेकिन यहाँ पे क्या है कि मुझसे एक गलती होगी एलिमेंट को खरीदते समय। अब इसका मतलब ये नहीं कि ये एलिमेंट काम नहीं करेगा, गलती क्या हुई है वो मैं आपको बता दूं कि ये जो एलिमेंट है इसके अंदर आप देख सकते हो कि इस तरीके से आपको होल दिखाई दे रहे होंगे। तो ये जो एलिमेंट है ये उस आयरन का है जिसके अंदर हमारे पेच लगे होते हैं, और हमारा जो soldering iron था बिना पेच वाला था, यानी इसके अंदर कोई भी पेच वाला सिस्टम नहीं दे रखा था। बस ये प्रॉब्लम हो गई है जिसकी वजह से अगर हम इसको इसके अंदर लगाएंगे तो यहाँ पे लूजिंग हमें मिलेगी। यहाँ पे देखिए इस तरीके से हम लगाएंगे तो यहाँ पे हमें लूजिंग मिलेगी। तो ये चीज़ आपको हमेशा ध्यान रखनी है कि जब भी आप मार्केट में जाओ तो आपको पहले ये देख लेना है कि हमारा जो एलिमेंट है वो पेच वाला है या simple वाला है। तो ये चीज़ें आपको ध्यान रखनी है। भाई मुझसे तो गलती होगी लेकिन आपको ध्यान रखना है। ये चीज़ें मैंने आपको बता दी। अब यहाँ पे देखिए ये जो हमारा एलिमेंट है बिल्कुल नया है, तो नए एलिमेंट को भी हम चेक करना आपको बता दें ताकि आपको पता चल जाए खराब और नए एलिमेंट के अंदर क्या फ़र्क होता है। तो यहाँ पे देखिए उस इस एलिमेंट को जब हमने चेक किया था मल्टीमीटर से तो यहाँ पे हमें कोई भी वैल्यू नहीं मिल रही थी, लेकिन ये जो हमारा नया एलिमेंट है इसको हम चेक करेंगे तो यहाँ पे देखिए हमें वैल्यू कुछ ना कुछ जरूर मिलेगी। तो इस तरीके से देखिए मैं चेक करा रहा हूँ आपको, तो आप देख सकते हो मल्टीमीटर की स्क्रीन पे हमें कुछ वैल्यू मिल रही है। और यहाँ पे देखिए इस प्रोब को मैं चेंज भी करूंगा तब भी हमें वैल्यू मिलेगी यहाँ पे, यहाँ पे आप देख सकते हो। तो इस तरीके से आपके एलिमेंट के अंदर वैल्यू मिलना जरूरी है। अगर आपको वैल्यू नहीं मिल रही तो आप समझ जाओ कि हमारा जो एलिमेंट है वो खराब हो चुका है, जो कि इसके अंदर वही प्रॉब्लम है। तो यहाँ पे ये बिल्कुल ओके है। अब उसके बाद देखिए मैं यहाँ पे इसको सप्लाई लगा के एक बार आपको चेक कराता हूँ कि ये हीट होता है कि नहीं होता। तो यहाँ पे इस तरीके से इसको मैं इसके अंदर लगा देता हूँ। ये एलिमेंट भाई इस soldering iron के अंदर तो नहीं आएगा, तो मेरे पास एक पेच वाला soldering iron है उसके अंदर मैं इसको फिट कर लूंगा। फिलहाल मैं आपको चेक कराता हूँ कि ये काम करेगा कि नहीं करेगा। तो यहाँ पे देखिए इस तरीके से मैं इसको सप्लाई दे रहा हूँ। ये मैंने इसको सप्लाई दे दिया है। तो इसको हम दो तीन मिनट के लिए इसी तरीके से छोड़ देते हैं हीट होने के लिए, और उसके बाद मैं आपको चेक कराता हूँ।
तो ये देखिए लगभग एक मिनट हो चुकी है फ्रेंड और हमारा जो soldering iron है बिल्कुल बढ़िया तरीके से हीट हो चुका है। यहाँ पे देखिए मैं आपको वायर भी मेल्ट करा के दिखा दूँ तो यहाँ पे आप देख सकते हो बिल्कुल बढ़िया तरीके से वायर वगैरह हमारी मेल्ट हो रही है। तो यहाँ पे इस तरीके से ये जो आयरन है बिल्कुल बढ़िया तरीके से रिपेयर हो चुका है। बस गलती मुझसे यही होगी कि मैंने यहाँ पे ये दूसरा वाला एलिमेंट ले लिया है, अब इसे मुझे किसी पेच वाले soldering iron के अंदर फिट करना पड़ेगा। तो इस तरीके से फ्रेंड अगर आपके भी किसी soldering iron का एलिमेंट ख़राब हो जाता है तो आप मार्केट से 20 से 25 रुपए का एलिमेंट खरीद के अपने आयरन के अंदर लगा सकते हो और अपने आयरन को दोबारा से यूज कर सकते हो। तो उम्मीद करता हूं फ्रेंड कि आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें। तो चलिए फ्रेंड फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।